हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में samanya Hindi सभी परीक्षाओं में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। UP police, UPSI, RO, ARO, CTET, Uttar Pradesh के सभी परीक्षाओं में बहुत उपयोगी प्रश्न है। पहला प्रश्न जो है हिंदी से है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है, व्यंजनों की संख्या कितनी है हिंदी में? तो ऑप्शन सी तैंतीस। क्वेश्चन नंबर जो है दूसरा दिया है, इनमें से कौन संयुक्त व्यंजन नहीं है? संयुक्त व्यंजन जो है नहीं है। ऑप्शन डी फ। क्वेश्चन नंबर तीसरा दिया है, यण संधि का संबंध किस संधि विशेष से है? यण संधि का संबंध किस विशेष से है? स्वर संधि। निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण है? कौन सा व्यंजन संधि का जो है उदाहरण दिया हुआ है? सदाचार। क्वेश्चन नंबर जो है पांचवा दिया है, निर्विवाद में समास कौन सा समास है इसमें? अव्ययी भाव समास है। क्वेश्चन नंबर छठवां दिया है, युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास का विग्रह पद है? ऑप्शन बी अलुक तत्पुरुष। क्वेश्चन नंबर सतवां दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? शब्द जो है पुल्लिंग है। बी व्यय, व्यय जो है पुल्लिंग है। ऋषि का स्त्रीलिंग, ऋषि का जो है स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? ऑप्शन सी ऋषि। को और के लिए किस कारक के चिन्ह है? को और के लिए किस कारक का चिन्ह है ये? संप्रदान कारक के, संप्रदान के लिए को के को। अगला क्वेश्चन है दस नंबर, कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह, कर्म कारक में कौन सा चिन्ह का प्रयोग होता है? को, कर्म को। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दोनों वचनों में समान रहता है? दोनों वचनों में जो है समान रहता है। सरसों, ये देखिए दोनों वचनों में समान रहता है। क्वेश्चन नंबर बारह दिया है, किसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है? किसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है?
दर्शन। शुद्ध वाक्य चुनिए। शुद्ध वाक्य इसमें दिया हुआ है, मेरी बह, पाँच बहनें और एक भाई है। मेरी पाँच बहनें और एक भाई है। मेरा एक भाई और पाँच बहनें हैं। मेरी एक भाई और पाँच बहनें हैं। इसमें से शुद्ध वाक्य चुनना है। तो ऑप्शन सी, मेरा एक भाई और पाँच बहनें हैं, तो ये ऑप्शन सी सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह दिया है, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अशुद्ध वाक्य इसमें से चयन करें। कामायनी उच्च कोटि का काव्य है। माता पिता पूजनीय है। आपका भविष्य उज्जवल हो। इस पुस्तक का नया संस्करण प्रकाशित हो रहा है। तो इसमें से जो है कौन सा शुद्ध है? ऑप्शन जो है बी सही है, माता पिता पूजनीय है। अशुद्ध वाक्य का चयन करना तो ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया है, मैं खाना मैं खाना खा चुका था, इस वाक्य में कौन सा भूतकालिक भेद है? भूतकालिक भेद है। ऑप्शन बी पूर्ण भूत, पूरा हो गया है। जब कर्ता एक क्रिया समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त होता है तब पहली क्रिया कहलाती है। पूर्वकालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कपास करपट, कपास और करपट जो है सही सुमेलित नहीं है। पर्ण का तद्भव शब्द है, पर्ण का तद्भव शब्द कौन सा है? पत्र। पर्ण जो है तत्सम शब्द है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस दिया है, इनमें से तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द जो है छांटना है। भैंस, बारह, सच, पद। ऑप्शन जो है डी पद सही है। क्वेश्चन नंबर बीस दिया है, अपनी डफली अपना राग का अर्थ है, तो ऑप्शन जो है सबका अपने अपने मन के अनुसार चलना। क्वेश्चन नंबर इक्कीस दिया है, भीष्म प्रतिज्ञा का अर्थ, भीष्म प्रतिज्ञा का अर्थ दृढ़ प्रतिज्ञा होगा।
कट जाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? शर्मिंदा होना, तो ऑप्शन जो है सी, शर्मिंदा होना। क्वेश्चन नंबर तीस, जिसके सिर पर चंदन हो, चंद्र हो के लिए उपयुक्त शब्द, इसका एक शब्द बताइए। चंद्रशेखर जिसे कहेंगे। जो अपने स्थान या स्थिति से अलग न किया जा सके। अच्युत, ऑप्शन ए सही है। निम्न में से एक देवता का पर्यायवाची नहीं है, देवता का जो है पर्यायवाची नहीं है। किंकर जो पर्यायवाची नहीं है देवता का। भ्रमर के लिए पर्यायवाची है, भ्रमर के लिए पर्यायवाची है भृंग, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? उन्नत अवगत, उन्नत का जो है अवगत हो जाएगा। मधुर का विलोम शब्द, मधुर का जो है विलोम शब्द पूछा हुआ है कटु, मधुर का विलोम शब्द होता है कटु। पाप, पाप पताक किस शब्द के अनेकार्थी है? तो ऑप्शन जो है अर्ध का। यह शब्द रस का अनेकार्थी शब्द नहीं है, रस का अनेकार्थी शब्द नहीं है। रूप, स्वाद, पानी, पारा, पारा, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर इकतीस दिया है, राम आम खाता है में वाच्य का कौन सा रूप है? कर्तुवाच्य, ऑप्शन ए कर्तुवाच्य। क्वेश्चन नंबर बत्तीस दिया है, विचार में इक प्रत्यय लगाने से बना शब्द, तो इसमें इक जो है प्रत्यय कौन सा है? ऑप्शन डी वैचारिक। श्री कामता प्रसाद गुरु जी के अनुसार विराम चिन्हों को किस भाषा से लिया हुआ माना जाता है? अंग्रेजी शब्दों से लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर जो है चौंतीस दिया है, मुझे बा, बाहर जाना है, रेखांकित सब चिन्ह को पहचानिए। पूर्ण विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, अल्प विराम, लाघव चिन्ह। ऑप्शन ए पूर्ण विराम।
पुनि पुनि मुनि उकसाही अकुल अकुलाही, देखी दशा हर जन मुस्काही। इन पंक्ति में कौन सा रस है? हास्य रस है। संचारी भावों की संख्या है। संचारी भाव, भावों की संख्या जो है कितनी होती है? तैतीस। दोहा के प्रथम और तृतीय चरण में कितनी मात्राएँ होती हैं? दोहा के प्रथम और तृतीय चरण में कितनी मात्राएँ होती हैं? तेरह। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तेहु लोक उजागर। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा छंद है? ऑप्शन जो है कौन सा है? ए सोरठा है। क्वेश्चन नंबर जो है उनतालीस है। सरीखा शब्द में विशेषण है। सरीखा शब्द में जो है विशेषण है, गुणवाचक विशेषण। निम्नलिखित में विशेष पद है। विशेष पद जो है कौन सा है? अग्नि, ऑप्शन डी। सो शिवधनु मृणाल की नाई, तुरहु नाम गणेन गोसाई। इस पंक्ति में किस अलंकार का प्रयोग है? ऑप्शन डी, उपमा अलंकार। नाक का मोती अधर की कांति से, बीच दाढ़िम का समझ कर भ्रांति से, देख कर सहसा हुआ सुख मौन है, सोचता है अनसुख यह कौन है। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? इसमें जो है कौन सा अलंकार है? तो ऑप्शन जो है ए, भ्रांतिमान अलंकार है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस दिया है, संबंधवाचक सर्वनाम बताइए। ऑप्शन सी, जो। श्रोता के लिए किस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है? श्रोता के लिए किस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन बी, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम का। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी है? आदिकाल को जो है क्या संज्ञा दी है? बीजोपन काल। द्विवेदी युग नामकरण किया गया है। द्विवेदी युग जो है नामकरण किसके नाम पर किया गया है?
ऑप्शन सी महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर। क्वेश्चन नंबर जो है सैंतालीस दिया है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या बाईस है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, खड़ी बोली का प्रथम प्रथम महाकाव्य कौन सा है? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य जो है कौन सा है? प्रिय प्रवास। साहसी मनुष्य क्या उधार नहीं लेता? सपने। क्वेश्चन नंबर पचास दिया है, सुख के खेत को हरा भरा और प्रफुल्लित करने का अर्थ है जीवन को सुखमय बनाना। तो ये पचास प्रश्न जो है समाप्त हो गए हैं।